हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है that will be going to be most important video of 2020 okay. Corona virus के बाद जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इट इज़ दी जो India और china के बीच में करंटली जो डिस्प्यूट चल रहा है, लगभग सबको पता होगा। तो उससे रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं आज हम वो डिस्कस करने वाले हैं। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो लास्ट तक देखिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन प्रेस करें जिससे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर सारे ही वीडियो के नोटिफिकेशन और PDF आपको मिल जाएगी। और एक और हमारा नया चैनल जो कि अभी अभी शुरू हुआ है 5 Minute GK, जिसमें सारे ही टॉपिक्स को 5 मिनट में कवर किया जा रहा है, जिसमें अभी मैंने 5 मिनट दिल्ली सल्तनत और गंगा रिवर के ऊपर वीडियो डाली है। आप लोगों ने अगर अभी तक नहीं देखा है तो आप जा कर के देख सकते हैं। हम शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो देखिए, यहाँ आप सबने न्यूज़ अगर देखी होगी तो लद्दाख में जो कुछ भी हुआ है अभी पिछले दिनों में, तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि India के बीच में और हमने बात करो china के बीच में जो एलएसी की हम बात करते हैं, हम आगे डिस्कस करेंगे कि कब से शुरू की गई या कुछ। पांच स्टेट हमारे हैं, पांच स्टेट कह लीजिए, जिसमें एक हमारी यूनियन टेरिटरी है जिससे जो है बॉर्डर लगती है, तो लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन, लद्दाख एवं जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश कब घोषित किया गया? तो देखिए, जैसे कि आपको पता होगा, पहले जम्मू कश्मीर जो है एक राज्य था और उसी के अंदर जो है लद्दाख वाला एरिया आता था, ठीक है ना। लेकिन अक्टूबर 2019 में क्या हुआ है कि जो जम्मू कश्मीर है और लद्दाख है, इनको अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिया है, ठीक है। तो आप लोगों को कमेंट सेक्शन में बताना है कि जो हमारी यूटीज़ हैं वहाँ के lieutenant governor Jammu and Kashmir के और लद्दाख के कौन हैं, ओके। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा चीन से नहीं लगती लगती है? देखिए, मैंने अभी आपको पांच नाम बताए हैं। पहला, सबसे पहले लद्दाख, फिर इसके बाद हिमाचल प्रदेश, फिर उत्तराखंड, फिर सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। बिहार जो है इसकी बॉर्डर china के साथ नहीं लगती है, ओके। जम्मू कश्मीर एवं लद्दाख को किस शासक द्वारा सिख प्रांत में मिलाया गया था, ठीक है। देखिए, हो, होता क्या है, हम बात करें, हम यहाँ पर हिस्ट्री देखेंगे 1808 से लेके अठारह सौ उनतालीस तक की, ठीक है। इस बीच में क्या होता है, पहले जम्मू कश्मीर और लद्दाख पर अलग-अलग राजाओं का शासन हुआ, लेकिन 1808 में जम्मू कश्मीर को, सॉरी जम्मू को, 1819 में कश्मीर को और 1834 में लद्दाख को, ठीक है, जो है सिख साम्राज्य में मिला लिया गया था महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा। मैं रिपीट कर रही हूँ, 1808 में जम्मू, 1819 में कश्मीर और 1834 में लद्दाख को सिख प्रांत में महाराजा रणजीत सिंह के द्वारा मिला लिया गया था। अठारह में जो है इनकी मृत्यु हो गई थी, इसके बाद जो सिख साम्राज्य है वो कमज़ोर हो गया था और जो जम्मू था उसके राजा जो बने थे वह कौन बने थे? महाराजा गुलाब सिंह डोगरा। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। महाराजा रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद जम्मू के शासक कौन बने? तो कौन बने? रणजीत सिंह सॉरी गुलाब सिंह डोगरा। ओके, चीनी सिख युद्ध कब हुआ? ठीक है, जिसको सीनो सिख वॉर भी बोलते हैं, तो ये जो है कब हुआ? 1841 में हुआ। ठीक है, कब हुआ? 1841 में हुआ। उसमें होता क्या है, चीन चाइना के जो हम बात करें लोग हैं वो लद्दाख पर आक्रमण कर देते हैं और सिखों पर इनकी जीत भी हो जाती है। ठीक है, ये आप इतना याद रखेंगे। प्रथम एंग्लो सिख वॉर कब हुआ? ठीक है, जो प्रथम एंग्लो सिख वॉर की हम बात करें तो प्रथम एंग्लो सिख वॉर जो है 1846 में हुआ। ठीक है, कब हुआ? 1846 में हुआ। तो क्या होता है, ब्रिटिश के जो लोग थे और सिखों के बीच में युद्ध होता है, जिसमें जो ब्रिटिशर्स हैं वो उनकी जीत होती है। ठीक है, और वो कश्मीर घाटी और लद्दाख वाला क्षेत्र है उस पर कब्जा कर लेते हैं। और अभी हमने देखा 1841 में जो चाइना ने लद्दाख पर कब्जा कर लिया था, लेकिन जब एंग्लो और सिख युद्ध होता है तो जो ब्रिटिशर्स हैं वो कब्जा कर लेते हैं कश्मीर घाटी लद्दाख वाले क्षेत्र में। ठीक है, इसके बाद इस युद्ध में क्या होता है, जो महाराजा गुलाब सिंह अभी हमने देखे थे वो बड़ी मदद करते हैं ब्रिटिशर्स की। ठीक है ना, और उनके मन में क्या है, एक बड़ा सा किंग बनने वाली जो होती है ना ग्रीड जो थी वो थी, और उनके काम से जो ब्रिटिशर्स थे वो खुश भी हुए थे क्योंकि उन्होंने हेल्प की थी। और इस बात से खुश होकर उन्होंने क्या किया था, पिछहत्तर लाख रुपए में जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने पिछहत्तर लाख रुपए में जम्मू और कश्मीर बेच दिया था गुलाब सिंह डोगरा को। ठीक है, आप कह रहे होंगे मैम ये सब बता रही हैं क्योंकि हम जो है पूरी हिस्ट्री डिस्कस कर रहे हैं शुरुआत से लेकर लद्दाख के बारे में, जम्मू एंड कश्मीर के बारे में, और हम कंक्लूजन पर आते आते फर्दर आज का जो डिस्प्यूट है अभी जो चल रहा है उस पर हम आएंगे। ओके, अंग्रेजों से पचहत्तर लाख रुपए में जम्मू एवं कश्मीर किस शासक द्वारा खरीदा गया था? ठीक है, गुलाब सिंह डोगरा जो थे इनके द्वारा इसको खरीदा गया था। जॉनसन लाइन का प्रस्ताव, जॉनसन लाइन का जो प्रस्ताव है किसके द्वारा प्रपोज किया गया था? तो ये किया गया था किसके द्वारा? डब्ल्यू एच जॉनसन के द्वारा 1865 में। ठीक है, 1865 में जो ब्रिटिश इंडिया के एक सिविल सर्वेंट थे डब्ल्यू एच जॉनसन, इनके द्वारा जॉनसन लाइन प्रपोज की गई थी। और हम बात करें वर्तमान का जो अक्साई चीन वाला हिस्सा है, इस लाइन के अकॉर्डिंग उसको क्या जो है जम्मू और कश्मीर का ही हिस्सा बताया था। ओके, 1865 में किस लाइन के हिसाब से अक्साई चीन को जम्मू और कश्मीर का हिस्सा बताया था? तो कौन सी है? Johnson line, W H Johnson ने इसको जो है प्रपोज किया था। चीन के द्वारा जिनजियांग प्रोविंस जो था उस पर कब अधिकार कर लिया गया था? तो देखिए आप ऐसा कंसीडर कीजिए, ये इंडिया का जो पोर्शन लद्दाख वाला जो लगता है चाइना से, यहाँ हुआ करता था तिब्बत, यहाँ हुआ करता था जिनजियांग, और ये जो एरिया था तो ये मेन चाइना का एरिया था, ठीक है। पर क्या होता है 1878 में जो चाइना है वो ऑक्यूपाई कर लेती है किसको? जिनजियांग प्रोविंस को, ओके। मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन का प्रस्ताव कब दिया गया? तो मैकार्टनी मैकडोनल्ड जो लाइन है इसका प्रस्ताव 1899 में दिया गया, ठीक है। ब्रिटिश काउंसिल के जो मेंबर थे, क्या नाम था उनका? जॉर्ज मैकार्टनी, ठीक है। इन्होंने इस लाइन का प्रस्ताव दिया और इस प्रस्ताव को क्या है चीन तक पहुंचाने का काम है वो भी इन्होंने ही किया था, ठीक है, मैकडोनाल्ड ने किया था, और इसलिए इस लाइन का जो नाम है इनके नाम पर रखा गया। तो ठीक है, यहाँ हमने दो नाम जो है डिस्कस किए हैं, ये दो अलग-अलग नाम हैं, ठीक है। जो प्रस्ताव है लाइन का वो किसने रखा? जॉर्ज मैकार्टनी ने रखा, ठीक है, मैकार्टनी ने रखा। इसके बाद ये जो प्रस्ताव है उसको चाइना तक कौन लेके गया? तो क्लाउड मैकडोनाल्ड। इसलिए इस लाइन का जो नाम है वो क्या हो गया? मैकार्टनी मैकडोनाल्ड लाइन, ओके। चलिए अगला देखते हैं, भारत चीन युद्ध कब हुआ? तो ये कब हुआ था? 1962 में। और इसका मुख्य कारण हम कहें तो क्या है, चीन ने क्या कर दिया था, जो विवादित क्षेत्र था, जो हम बात करें मैकार्टनी मैकडोनल्ड लाइन थी, उसी के पास पे रोड निर्माण जो है इन्होंने शुरू कर दिया, ठीक है। और उसके बाद जो है जिसको तिब्बत जिनजियांग रोड बोला जाता था, ओके। और जो चीनी सेना थी वो क्षेत्र में पलायन करने लग गई और रोड का निर्माण भी शुरू हो गया, और इसी कारण से जो है विवाद दोनों में शुरू हो गया, भारत और चाइना में। और इस युद्ध में क्या होता है कि जो चीनी सेना है वो थोड़ी सी शक्तिशाली साबित होती है और लद्दाख के क्षेत्र में क्या करती है, अपना नियंत्रण कर लेती है और लद्दाख का कुछ एरिया अपने कब्जे में ले लेती है, जिसको आज हम क्या बोलते हैं, अक्साई चीन, ठीक है। और उस एरिया के बाद जो लाइन खींची गई है उसी को क्या बोलते हैं, L A C, line of actual control. तो अब आपको समझ में आया होगा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कब से हमने जो है निर्धारित की गई है, तो 1962 से, जब चाइना के जो सोल्जर्स थे उनके द्वारा लद्दाख का कुछ एरिया, वो एरिया पे कब्जा कर लिया गया जिसको अक्साई चीन बोला जाता है। और उस एरिया के आगे वाली जो लाइन है, मतलब जिसको प्रॉपर अगर हम बॉर्डर कहें तो वही है क्या, L A C, line of actual control.
भारत और चीन का जो मुख्य कारण है तो वो क्या है? भारत चीन का जो युद्ध हुआ था उसका मुख्य कारण क्या था? तो इसका जो मुख्य कारण वो क्या था, मैंने आपको बताया, विवादित क्षेत्र में चीन के द्वारा रोड का निर्माण शुरू कर दिया गया था। ओके, एलएसी का निर्धारण कब किया गया था? तो ऑफकोर्स 1962 में युद्ध के समय। भारत चीन युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जवाहरलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू इंडिया के प्राइम मिनिस्टर थे at the time of Indo China war. Mao Tse Tung का संबंध जो है इनमें से किन कंट्रीज से है? तो किन कंट्रीज से है? चाइना से है। तो देखिए क्या होता है, चीन के नेता रहे हैं ये माओ त्से तुंग, इनका एक आंदोलन था, ठीक है, क्या आंदोलन था? उसका नाम था ग्रेट लीप फॉरवर्ड। ओके, लेकिन ये असफल हो जाता है इनका आंदोलन। तो ये क्या चाहते हैं, चाइना में जो कम्युनिस्ट पार्टी है उस पर अपना नियंत्रण रखना चाहते हैं और इसी कारण से ये जो है भारत के और चीन के युद्ध, चीन के बीच में युद्ध छिड़वाना चाहते थे 1962 में। हालांकि रोड का निर्माण भी रीज़न था, लेकिन कहीं ना कहीं बाद में जाके पता चलता है कि इस युद्ध के पीछे चीन की जो एक्चुअल हम कहें मंशा क्या थी, तो वो यही थी। ओके, भारतीय सेना और चीनी सेना के बीच झड़प, जो करंटली अगर हम बात करें, जो करंटली जो झड़प हुई है तो वो कहाँ पर हुई है? पैंगोंग लेक। ठीक है, तो पैंगोंग लेक से आपको क्या रख-, याद रखना है, देखिए पैंगोंग लेक जो है उसका कुछ पार्ट जो है हमारे हिस्से में है, ठीक है, और कुछ किसके हिस्से में है? चाइना के हिस्से में है। उसको फिंगर्स में डिवाइड किया है, वन से लेके एट फिंगर्स हैं। करंटली जो है वन से लेके फोर फिंगर्स तक तो हमारा अधिकार प्रॉपर है एकदम, ठीक है, और फोर के बाद जो फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ है, इस पर चाइना जो है अपना अधिकार बताती है, ठीक है, जिस वजह से अभी जो विवाद चल रहा है। और सेवेंथ के बाद की जो लाइन है वही कौन सी है? एलएसी है, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है फिफ्थ सिक्स्थ वाला, यही क्या है? विवादित क्षेत्र है। और फिंगर फोर और फाइव के बीच में ही भारतीय और सेना के बीच में जो है झड़प हुई है, ठीक है। फिंगर फाइव से लेकर फिंगर आ, मतलब कौन सा क्षेत्र है जिसके बीच में जो है विवादित क्षेत्र है भारत और चाइना के बीच में, तो वो कौन सा है? फाइव से लेके सेवन, वन टू एट है, अभी फोर तक हमारा कंट्रोल प्रॉपर है, ठीक है। फाइव से लेके एट पर अभी इन लोग ने कंट्रोल कर रखा है, और जो फाइव से सेवन तक का है वो ही विवादित क्षेत्र है, ठीक है। सेवन के बाद जो है क्या है? एलएसी है। D S D B O road के पास कौन सी नदी है? तो D S D B O road क्या है ये हम डिस्कस करेंगे अच्छे से। तो इसके पास जो रिवर है that is Shyok river, ठीक है, और श्योक रिवर के किनारे पर ही जो है चीन का डेरा डला हुआ है, ठीक है। D S D B O road क्या है? तो देखिए भारत क्या चाह रहा है कुछ समय से, जो दौलत बेग ओल्डी है, दौलत बेग ओल्डी क्या है? दुनिया का सबसे ऊंचा जो है एयरबेस, ठीक है, लगभग सोलह हज़ार फीट जो है इसकी हाइट है।
तो वहाँ पर वो क्या कर रहा है, दौलत बेग ओल्डी को डरबुक से जोड़ना चाहता है, ठीक है? लद्दाख में ही ये रीजन है। उससे जोड़ने के लिए रोड का निर्माण हमारे द्वारा किया जा रहा है, जो क्या है, सबसे ऊंचाई पर भी स्थित होगा। इसके बाद काराकोरम दर्रे से भी पास होगा, जिससे क्या होगा, चीन पर और पाकिस्तान पर दोनों पे हमारी नज़र अच्छे से बनी रहेगी और ये एलएसी के भी नज़दीक है। लेकिन चाइना बिल्कुल नहीं चाहती कि हम ऐसा करें, इस वजह से वो इसका विरोध करना चाह रही है। तो एक तो ये रीज़न हो गया, ठीक है। दूसरा रीज़न, क्योंकि हमने उनके रोड का विरोध किया था जो डोकलाम में वो रोड बना रहे थे, हम आगे आएंगे उस चीज़ पे। क्वेश्चन देखते हैं, डीएसडीबीओ रोड का निर्माण दौलत बेग ओल्डी को किससे जोड़ने के लिए किया जा रहा है? तो डरबुक से, ठीक है। आप ये समझिए, यहाँ पर दौलत बेग ओल्डी समझिए, यहाँ पर डरबुक, ठीक है। ये है रोड का निर्माण यहाँ होना है, ठीक है। ये है काराकोरम पास और यहाँ पास ही में है क्या, LAC, line of actual control, okay. कौन सा दर्रा डीएसडीबीओ रोड के सबसे पास में है? तो कौन सा दर्रा है? काराकोरम। दौलत बेग ओल्डी एयरबेस का निर्माण कब हुआ था? तो इसका निर्माण भी एटीन सॉरी 1962 में ही हुआ था, जब जो है युद्ध हुआ था, ठीक है। 2017 में भारत द्वारा चीन के कहाँ रोड निर्माण का विरोध किया गया था? तो ये जो है कहाँ किया गया था, हम बात करें डोकलाम में। डोकलाम क्या है? डोकलाम एक ट्राइंग जंक्शन है, ठीक है। ट्राइंग मतलब क्या है कि इंडिया, चाइना और भूटान तीनों की ही बॉर्डर वहाँ पर मिलती है, ठीक है। और हमारा तो उसमें कोई लेन देन नहीं है, it is the disputed area between the China and Bhutan, ठीक है। भूटान और चाइना के बीच में ये विवादित क्षेत्र है, ओके, जहाँ पर चाइना के द्वारा 2017 में रोड का निर्माण, रोड निर्माण का विरोध भारत के द्वारा किया गया था, इसलिए ही जो है उसने हमारे रोड का भी जो विरोध किया। डोकलाम चीन और डैश के बीच विवादित क्षेत्र है, तो किस किस के बीच है? चीन और भूटान के बीच में। डोकलाम एक ट्राइंग जंक्शन है जहां भारत, चीन और किसकी सीमा मिलती है? तो भूटान की, ठीक है। मैंने बता दिया है आपको सारा कुछ। तो हमने क्या क्या डिस्कस किया, हमने जो है एंग्लो सिख वॉर डिस्कस किया, हमने शीनो सिख वॉर डिस्कस किया, डीएसडीबीओ रोड के बारे में डिस्कस किया, पेंगोंग लेक के बारे में डिस्कस किया। तो आई होप आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। तो प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। Okay, thank you.